लगैंब कि नए वीडियो में आपका स्वागत है अँभी बोपाल में हूं और आज इस वीडियो में बोपाल को अक्स्प्लॉर करने वाले हैं पूरा वीडियो देखे आपको पूरी जानगरी मिलने वाली है यह अलपना शांती बस स्टोप चाह रवी मैं खड़ा हूं और य यह सामने ही मेरा ओठल है औरीच्छा इसमें मैं रुका हुआ हूँ काफी पुराना स्ट्रक्चर है और यह मैन रोड है अमीदिया रोड बोपाल की और ये सामने ही रेल्वेस टेसन है यहां से हम गोमते हैं लेप साइड में तो रेल्वेस टेसन आ जाता है तो इस वीडियो को सुरू करते हैं और अभी हमारा ये वीडियो इस बैटरी वाली गाड़ी से शुरू हुआ है मोटल के बार से हमने हमारा ये ले लिया और अभी हमीदिया होस्पिटल तक जाने वाले हैं इसमें ये शेरिंग वाला है जो यहां से 20 रुपे में हमीदिया होस्पिटल तक चला जाएगा और ये गुर्द्वारा तुम्हें मार की गया था यहां पर सामसे ही गुर्द्वारा है पार गेट बना हुए है इस रोड जो पर ये हमीदिया रोड है जिसके अभी हम चल रहे हैं ये यहां पर ओटो मार्केट ये जड़ता है गुर्द्वारा को रस्ता है और ये पोपाल सहर का डूमिनों ये लाल वाली बशे जो सिटी में चलती है सिटी बशे जो एक हमारे आगे में चल देगे देखें और ये साइकल का मार्केट अब भी नहीं साइकल है यहां सब बच्चों की सब अब ये मार्केट पुरा ओपन नहीं हुआ है लेकिन साइकल के दुकाने गरीबन सब ओपन है और ये लाल बस जो सिटी बस है और ये बैटरी वाली गाड़ी जो पूरी सिटी में आपको मिलती रहती है और ये दरगा बनी हो ये इस चोक के ऊपर और ये एक चोक यहां इस चोक क्या बच्टेन का चोक है ये बच्टेन का चोक है और ये इसके आगे का वियू ये एक मॉल बढ़ा हुआ है यहां पर कि यह पुराना बजार आगे यह पुराना बजार गोपाल टाकीज और यह पुरा मार्केट खाव्यू कुछ दुकाने बंद है कुछ दुकाने खुली है और मेदिया रोड पे बोपाल में और यह देखे मरमरी प्रांपी के मरमरी हर जगे रहती है सब को जल्दी है टीपी टीपी सब लोग लगे रहते हैं वह उससे आगे पता निक गहां यह होने वाला है लोगों का क्यों इतनी जल्दी है क्यों इतनी जल्दी में रशते हैं और यह बोपालता किज का चोक यह आगे शलाज वाल बस और यह यह का व्यूपुरा यह यह एक दर्गा बढ़ी हुई अंदर इस दोपी उपरी और यह एक मस्जिद यहां पर यह और यह मस्जिद ने बाहत यह कबरिस्तान और यहां आए इस साइड में पुरा मार्केट परनेचर अरजाई कद्रे सब्सामाद और यहां अंदर यह कोट सुनुद सब्मिनार बढ़ा हुआ है यह और यह एक मंदिर बना हुआ है और यह इसके बाहर का पुरा ओटो मार्केट यह नवाब के ताइम का जेट पड़ा हुआ है यहां पर साजाना बाद अंदर से शुरू हो जाता है इस गेट से इंट्री करते ही काफी बढ़ा और काफी पुराना यह स्टेप्चर जो नवाब ने यहां पर बनाया होगा कभी ऐसे दो लिए कि मैं और कर आजमेल है तरफे तरफे सामने ताज महल आजवीट नवान जो शुरू कि यहां आग्रा पी बाई पार ने आग्रा ताज महल है और इंड़ एक नवाल है और एक ब्वफाल का भी ताज महल है त्टाज महल पाई ये बाई है आट हो तोे म कहें दो कि ये वतारे न ये येत् टीन मोरे तरह से बढे थेंस डेने गया है अरी थारद महल के पड़ा सिंद्ट ऑगत ह सेन्ट काझमेहल क्लेश आज है तक रजत पड्रीकं क्वेिस की फास से बह्ते रहें और यह इधर दो पो रे आगें, और तो legitim को रें, इसमा जो फो खुनohnory और यह जील यहांपर, जोटी जील, यह जोटी जील है, यह क़ जील,อर यह जोटी जील है, यह जोटी जील में इभीこの जील है. और यह थोड़ा हाइट आइदर है, जोनो छोटी जील है, और इसी वीडियो में बड़ी जील भी देखने वाले हैं, बने रहे हैं, इस जील जो यहां के राजा, राजा भोज ने बनाई थी, उस जील को भी अब देखेंगे, वो आगे वीयाईपी रोड पे है, बाई बता र दाने वाले हैं और यह कवी बड़ी यहां पर मस्जित और ये लालबिक्ष जो हमें क्रोस कर रही है, ये भी सीटी में सब जगे जबihi और यह ताज उल मस्जिद काफी बड़ी मस्जिद और बोपाल की सबसी बड़ी मस्जिदों में से एक देखिए कितनी सेडिया जटने के पाद इसमें यहां इसका मैं गेट है और यह मैं गेट के बाहर पुरा बढ़ा सा गेट बनावा पुरा बढ़ा इस्ट्रक्शर और यह सामने का बिऊ और यह इधर से जो अति हुई रोड़ और यह की साइड में तसी रोड़ और यह मस्जिद का साइड से बिऊ आप कि बड़ा मिनार एक दो मिनार बड़े विड़े अगे इसके साथ में छोटी जील जील का पूरा कि पानीगंदर आप देखें तो मच्छी बहुत शारी मच्छी यहां पर ठोट शोटी शोटी मच्छा है और यह पूरी जील का वियू चो यहां कि मश्जिद पास वाली छोटी झी और यह हां से हावा महल सब्सक्राइब दाज महल जो है आग्रा वाला यहां का ताज महल उसका वियू है जील के किनारे से इस मशजिद के साइड से यह यादवजी की चाई काफी फेमस यहां पर और यह सामने ताजुल मस्जिद यह मस्जिद के सामने ही दुकान की और यह यादवजी से चाई फिले के बाद में हम यहां इस चोग पर आगे हैं यह सामने गोपाल का जीपियो है पॉस्ट अपिस और यह इसके साथ में पूरा इसका व्यूब और यह मस्जिद का मिनार ताजुल मस्जिद जो सबसे बड़ी मस्जिद यहां की है और यह मस्जिद के दूसरी साइड में मागे हैं दारुलूलुम ताजुल मस्जिद का दूसरी साइड का यह गेर यह इदर का व्यू सामने आई यह अंदर चल के देखते हैं और यह मस्जिद के अंदर हम लोग आगे हैं यह अंदर का पुरा व्यू है काफी बड़ी मस्जिद तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा इसके लिए अगले वीडियो में फिर आप शे मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का द्यान रखे जय हिंद जय भारत